हेलो नमस्कार दोस्तों, फटाफट से जानेंगे देश के सभी राज्यों का अगले आने वाले 24 से 48 घंटों का मौसम का हाल कैसा रहने वाला है, यानी कि कहां पर बारिश होने वाली है और कहां पर आंधी तूफान को लेकर मौसम विभाग ने भारी भयंकर अलर्ट जारी करते हुए लोगों को सतर्क रहने को कह दिया है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में जानेंगे उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, गुजरात, महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, असम, आंध्र प्रदेश, गोवा, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, छत्तीसगढ़, सिक्किम, मेघालय और उड़ीसा, इन सभी राज्यों का मौसम का हाल कैसा रहने वाला है। एक एक करके सभी राज्यों का मौसम का हाल विस्तार रूप से मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कहां पर क्या कुछ होगा। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और जो लाल वाला बटन है इसको दबाकर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो पास वाला बेल आइकन है इसको भी जरूर से दबा दीजिएगा। और यहाँ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप अपने राज्य, जिले, क्षेत्र या अपने गाँव का नाम, आप जहाँ कहीं पर भी रहते हैं हमें कमेंट करके सही सही से जरूर बता दीजिएगा, ताकि अगला आने वाले वीडियो में जो है हम आपको आपके क्षेत्र से संबंधित, आपके गाँव से संबंधित मौसम की सही जानकारी, सटीक जानकारी आपको उपलब्ध करा सकें। तो फटाफट से जानते हैं मौसम का हाल कैसा रहने वाला है। तो दोस्तों मौसम विभाग ने बताया है कि अगले आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पूर्वी राजस्थान, विदर्भ, मराठवाड़ा, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु के कुछ हिस्सों सहित केरल और तटीय आंध्र प्रदेश में हल्की से लेकर मध्यम बारिश के साथ ही आसपास के इलाकों पर भारी बारिश होने की संभावना है। वहीं पश्चिम हिमालय, पश्चिमी राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पूर्वी गुजरात और छत्तीसगढ़ के भी कुछ हिस्सों में हल्की से लेकर मध्यम बारिश होने की संभावनाएं मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है। वहीं मौसम विभाग ने बताया है कि शीर्ष पूर्व उत्तर भारत, ओडिशा, मध्य महाराष्ट्र, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख और झारखंड में भी कुछ स्थानों पर हल्की से लेकर मध्यम बारिश हो सकती है तथा बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश, मध्य महाराष्ट्र, लक्षद्वीप और कोंकण सहित गोवा में भी और इसके आसपास के इलाकों पर भी हल्की बारिश होने की संभावनाएं मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है। वहीं राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और तेलंगाना के भी कुछ स्थानों पर ओलावृष्टि होने की संभावनाएं मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है। इसी के साथ दोस्तों बात करें कि देश भर का मौसमी सिस्टम है जो क्या कहता है, तो दोस्तों मौसम विभाग ने बताया है कि एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र है जो उत्तरी पाकिस्तान और आसपास के क्षेत्रों पर बन चुका है, जबकि एक और चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है जो दक्षिणी सिंध पर बन चुका है। वहीं विदर्भ से लेकर केरल तक एक ट्रफ रेखा भी जो है जाती हुई दिखाई दे रही है। इसके अलावा दोस्तों बात कर ली जाए कि बीते 24 घंटों के दौरान जो है संपूर्ण भारत का मौसम कैसा रहा, यानी कि कहां पर बारिश हुई और कहां पर आंधी तूफान देखने को मिला है। तो दोस्तों मौसम विभाग ने बताया है कि बीते 24 घंटों के दौरान जो है तेलंगाना, केरल के कुछ हिस्सों में हल्की से लेकर मध्यम बारिश हुई। वहीं तमिलनाडु की पहाड़ियों में, सिक्किम सहित दक्षिण पश्चिमी मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में भी हल्की से लेकर मध्यम बारिश के साथ कहीं कहीं पर भारी वर्षा दर्ज की गई है। वहीं जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश, मराठवाड़ा, विदर्भ, तटीय उड़ीसा, दक्षिण तटीय पूर्वी राजस्थान और गुजरात के भी कुछ हिस्सों में हल्की से लेकर मध्यम बारिश दर्ज की गई है बीते 24 घंटों के दौरान। इसी के साथ असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, ओडिशा, छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य महाराष्ट्र, उत्तरी गुजरात, लक्षद्वीप और उत्तराखंड सहित रायलसीमा और गंगे पश्चिम बंगाल में भी हल्की से लेकर मध्यम बारिश हुई है बीते चौबीस घंटों के दौरान। इसी के साथ मध्य महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के ऊपरी कुछ स्थानों पर भी ओलावृष्टि दर्ज की गई है बीते चौबीस घंटों के दौरान। तो दोस्तों यह था संपूर्ण भारत का अगला आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों का मौसम का पूर्व अनुमान। अभी आपके क्षेत्र का मौसम कैसा और आपके क्षेत्र से ही वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा, ताकि अगले आने वाले वीडियो में जो है हम आपको आपके क्षेत्र से संबंधित, आपके गाँव से संबंधित मौसम की सही जानकारी, सटीक जानकारी आपको उपलब्ध करा सकें। और अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो जरूर से कर दें और इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।